हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, कैसे बेटा सब लोग? I hope you all are doing good. सब लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो चलो बच्चों, लास्ट लेक्चर में अपन ने क्या किया था बेटा, अ, दिवाली से पहले ही बोलेंगे ना, बिल्कुल। तो डोमेन वाला पार्ट जो है उसको कंप्लीट कर लिया था। और आज की जो लेक्चर रहेगी सर, इसके अंदर हम लोग क्या पढ़ेंगे, रेंज ऑफ फंक्शन वाला पार्ट आपण यामध्ये कंटिन्यू करणार आहोत, ठीक आहे। सो मागच्या लेक्चरमध्ये आपण डोमेन ऑफ द फंक्शनचा पार्ट बघितलेला आहे, त्याला तुम्ही त्याला एकदा रिवाईज करून घ्या बेटा। डोमेन फाइंड आउट करण्यासाठी मी तुम्हाला तीन डिफरंट वेज सांगितलेल्या आहे की न्यूमरेटर बाय डिनॉमिनेटर फॉर्म जर असेल बेटा तर आपण त्याला काय करतो, डिनॉमिनेटर जिथं झिरो असतो त्या पॉईंटला रिअल नंबरमधून सबट्रॅक्ट करतो. सर जर स्क्वायर रूट येत असेल तर बेटा स्क्वायर रूट अगर आ रहा होगा तो क्या करेंगे, स्क्वायर रूट के अंदर का जो भी एक्सप्रेशन है उसको ग्रेटर देन मतलब पॉजिटिव आप बनाएं, वहाँ से एक इनइक्वालिटी क्रिएट होगा, उसको सॉल्व करोगे तो आपको पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स वहाँ से मिल जाएगी. ऐसी बेटा अगर हम लोग बात करते हैं कि लॉगरिथमिक फंक्शन आता है तो लॉग का जो बेस है वो पॉजिटिव होना चाहिए, लॉग का नंबर पॉजिटिव होना चाहिए, लॉग का number can not be zero, sorry log का जो बेस है वो कैन नॉट बी जीरो, लॉग का नंबर पॉजिटिव, लॉग का बेस शुड बी पॉजिटिव. ये तीन कंडीशन अपन उसको लगाकर सॉल्व करते थे, तो उसको देख लोगे एक बार. और उसके बाद देखेंगे बेटा रेंज ऑफ द फंक्शन आज अपन अपन पढ़ने वाले हैं. तो डोमेन में अपन ने पढ़ा था बेटा कि डोमेन यानी क्या, इनपुट और possible values of x that we can put in a given function. अगर रेंज की बात करते हैं बेटा तो रेंज को हम लोग बोलते हैं आउटपुट, रेंज को हम लोग क्या बोलते हैं, आउटपुट बोलते हैं, या पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई जो हमको मिलती है उसको हम लोग रेंज बोलते हैं बेटा. तो रेंज फाइंड आउट करण्यासाठी आता वेरियस वेज आहे बघा. पहिला वेज आपण मागच्या लेक्चरला बघितलेलं, तरी सुद्धा आपण याला एकदा रिवाइज करून घेऊ. अगर बात करते हैं बेटा फर्स्ट वे की, तो फर्स्ट वे क्या था सर, तो बेटा x को कंप्लीटली y की फॉर्म में लेकर आओ, है ना. तो यहाँ पे अगर बात करें तो x को when x is completely represent, x is completely represent in terms of y, और वहां से आपको पॉसिबल वैल्यूज ऑफ y बताना है. x ला काय करायचं तुम्हाला पहिले कंप्लीटली y च्या फॉर्मॅटमध्ये रिप्रेझेंट करायचं आहे आणि तिथून तुम्हाला पॉसिबल वैल्यूज ऑफ y सांगायचे आहे बेटा. तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें बेटा, ये एक क्वेश्चन था हमारा, रेंज हमको फाइंड आउट करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, पहले सिंप्लीफिकेशन कर लेते हैं. तो ये हो गया हमारा y x प्लस वाई, ये हो गया बेटा हमारा y x plus y is equal to ये कितना हो गया हमारा, तो ये इक्वल्स टू में आ गया बेटा हमारा एक्स प्लस टू, ये आ गया हमारा इक्वल्स टू में एक्स प्लस टू. याला रिअरेंज मी जर केलं की हा काय होणार आहे, y x minus of x is equal to कितना हो गया बेटा, ये two minus of y. X को अगर आप यहाँ से बाहर निकालोगे तो क्या बचेगा, y minus of one is equal to two minus of y. तो एक्स का वैल्यू हो गया बेटा हमारा two minus of y upon काय होणार आहे तो two minus of y upon y minus of one. इथं काय झालंय, एक्स कम्प्लिटली रिप्रेझेंट केलाय तुम्ही कुठं, एक्सला कम्प्लिटली रिप्रेझेंट केलाय कशाच्या फॉर्मॅटमध्ये, वायच्या फॉर्मॅटमध्ये आपण इथं कम्प्लिटली एक्सला रिप्रेझेंट केलाय. मग काय करायचंय बेटा, इथून इथून तुम्हाला पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई सांगायचे आहे. क्या बताना है बेटा यहाँ से आपको पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई बताना है. तो सर वाई की कौन सी वैल्यू रख सकते हैं, तो देखो बेटा ये जो वाई की एक्सप्रेशन यहाँ पे आपको बनती हुई दिख रही है, इसमें एक न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर फॉर्म है, तो क्या बोला था, डिनोमिनेटर जब भी जीरो होगा तो वो नॉट डिफाइंड हो जाएगा। तो सर मैं y की कोई भी वैल्यूज रख सकता हूँ, है ना, y का कोई भी वैल्यू रख सकता हूँ, बस मैं वन नहीं रख पाऊंगा। क्यों? क्योंकि वन रखने पे डिनॉमिनेटर झिरो है। तो बेटा वन जर तुम्ही ठेवला की डिनॉमिनेटर काय होतं तुमचं, झिरो होतं ना, म्हणून रिअल नंबरमधून वनला तुम्ही काय करणार आहात, इथं सबट्रॅक्ट करणार आहात। तो ये सिंपल सा वे था बेटा रेंज फाइंड आउट करने का। फर्स्ट एक्स को कंप्लीटली आप वाई की फॉर्म में लेकर आओ, वहां से आप क्या करोगे बेटा, पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई बताओगे। काय करायचं तुम्हाला तिथून पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई सांगायचे। और एक एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ, जैसे एक बेसिक सा एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ बेटा, ठीक है, है ना, स्टैंडर्ड एग्जाम्पल है। तो लास्ट लेक्चर में भी शायद मैंने यही एग्जाम्पल आपको कर कर बताया था कि x square upon x square plus one, है ना, ऐसे एक एक्सप्रेशन हमको या फंक्शन हमको दिया हुआ है, इसका हमको रेंज फाइंड आउट करना है बेटा। तर रेंज फाइंड आउट करायचं असेल तर काय करणार आहात ते बघा। डोमेनसाठी तुम्ही वि-, विचार केला असता की एक्सच्या कोणत्या वॅल्यूज पुट करू शकतो। डोमेन यहाँ पे अगर बोला रहता तो बेटा रियल नंबर में से जहाँ पे डिनोमिनेटर जीरो रहा है उसको हटा दोगे। तो सर यहाँ पे अगर देखें तो डिनोमिनेटर एक्स की किसी भी वैल्यू के लिए जीरो नहीं हो रहा है, तो इसका डोमेन रियल नंबर ही रहेगा। अब आते हैं रेंज के ऊपर। तो सर रेंज के लिए आपने बोला है फर्स्ट वे कि एक्स को कंप्लीटली वाई के फॉर्म में रिप्रेजेंट करो। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूँ बेटा तो ये हो गया मेरा y x square plus y, y x square plus y is equals to है बेटा हमारा एक्स स्क्वायर, इक्वल्स टू में हमारा एक्स स्क्वायर। याला जर सॉल्व करायला गेलो तर हा होणार आहे तुमचा y x square minus of x square equals to minus of y. तो सर एक्स स्क्वायर को आप कॉमन निकालोगे तो ये हो गया हमारा y minus of one into x square is equals to minus of y. तो एक्स स्क्वायर का अगर बात करें बेटा तो वैल्यू हो रहा है minus of y upon y minus of one, या माइनस ला आतमध्ये घेतो, ये माइनस को क्या करेंगे बेटा यहाँ पे अंदर ले लेंगे, तो ये क्या हो जाएगा वन माइनस ऑफ वाई हो जाएगा। तो एक्स की अगर बात करें बेटा तो एक्स का वैल्यू क्या हो गया root of y upon one minus of y, root of y upon one minus of y हो गया। तो ये भी अपने को क्लियर है। एक्स को अपन ने क्या किया बेटा यहाँ पे कंप्लीटली वाई की फॉर्मेट में लेकर आया। एक्सला काय केलंय तुम्ही कंप्लीटली वायच्या फॉर्मॅटमध्ये घेऊन आले आहात। यानंतर काय करायला सांगतोय तो एक्स कंप्लीटली जर वायच्या फॉर्मॅटमध्ये आला असेल तर यानंतर काय करायचंय तुम्हाला पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई सांगायचे। इथून तुम्हाला पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई सांगायचे आहे, ठीक है। तो वाई जो है सर ये वाई की एक्सप्रेशन ये स्क्वायर रूट के अंदर प्रेजेंट है, यहाँ से हमको पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई बताना है ना, तो वाई जो है वो स्क्वायर रूट के अंदर प्रेजेंट है। तो सर आप वाई का कोई भी वैल्यू बता रख सकते हो, बट ये जो एक्सप्रेशन है ये पॉजिटिव होना चाहिए। तो पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई कैसे मिलेगी, पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई की अगर मैं बात करूं बेटा तो पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई कैसे मिलने वाले हैं। So possible value of y की अगर बात करें हम लोग तो ये जो y की एक्सप्रेशन है बेटा ये कैसे होनी चाहिए, पूरी की पूरी पॉजिटिव होनी चाहिए। तो y upon one minus of y, y upon वन माइनस ऑफ वाई, ये कैसे होना चाहिए आपका, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो आपका हो जाना चाहिए। तो बेटा ये हमने इसको सॉल्व कर लिया, यहाँ तक हम लोग पहुँच गए। अब क्या करेंगे सर, y का एक इनइक्वालिटी क्रिएट हो गया, इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे वेवी कर्व मेथड। Y चा एक इनइक्वालिटी क्रिएट होता है, याला सॉल्व करण्यासाठी आपण यूज करणार आहोत बेटा वेवी कर्व मेथड। ती काय म्हणते, वेवी कर्व मेथड के लिए हम लोग क्या करेंगे बेटा, ये ध्यान दो, वेवी कर्व मेथड के लिए हम लोग क्या करने वाले हैं, तो एक नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे सर। वेवी कर्व मेथड के लिए एक नंबर लाइन हम लोग यहाँ पे ड्रॉ करेंगे और उस पर नंबर्स को प्लॉट वगैरह करेंगे। बट उसके लिए यहाँ पे ध्यान दो बेटा, ये जो नीचे आपका फैक्टर है इसमें y का कोएफिशिएंट कैसा है, निगेटिव है। वेवी कर्व मेथडसाठी काय सांगितलेलं, नंबर लाईनला प्लॉट करण्यासाठी, प्लॉट करायच्या वेळेस है ना, x या y जो भी आपका टर्म है बेटा, तो उसमें वो वेरिएबल आपको क्या करना है, उसका कोएफिशिएंट प्लस वन बनाना है। उसी के बाद में आप प्लॉट करोगे तो यहाँ से y में माइनस साइन को बाहर निकाला तो ये हो गया y माइनस ऑफ वन, माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो गया y upon y minus of one, और ये माइनस से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये इनइक्वालिटी अल्टर हो गया, लेसर देन और इक्वल्स टू जीरो हो गया। ठीक है सर, ये हो गया टूवर्ड्स इन्फिनिटी, ये हो गया बेटा अपना टूवर्ड्स माइनस इन्फिनिटी। इथून y चा वैल्यू जीरो, इथून y चा वैल्यू वन। वेवी कर्व मेथड यूज केला, ग्रेटेस्टच्या राईटला प्लस, सर दोनों फैक्टर ऑड टाइम से रिपीट हो रहे हैं तो प्लस माइनस प्लस हो जाएगा। या आप इसको देखकर रखो बेटा, अभी जिसको कन्फ्यूजन है, इनइक्वालिटीचा एक सेपरेट लेक्चर घेतलाय मी पूर्णच्या पूर्ण बेसिकपासून, तो बघून घ्या। तो यहाँ पे डिनोमिनेटर को सर आप ओपन करोगे क्योंकि डिनोमिनेटर जीरो नहीं हो सकता है, तो y की वैल्यूज लेस देन अगर है बेटा तो निगेटिव इंटरवल कहाँ से कहाँ तक है वो देखो, जीरो से तो वन के बीच में है, तो वो आपका रहेगा बेटा फाइनल आंसर। हा होणार आहे तुमचा फाइनल आंसर। तो फाइनल आंसर कैसे बताया उस पर भी ध्यान रखोगे। तो ये था बेटा पहला case, first case, to find the range of the function. X को हमने कंप्लीटली y के फॉर्म में लेकर आया, वहाँ से पॉसिबल वैल्यूज ऑफ y बताई। आते हैं बेटा सेकंड केस, ठीक है, सेकंड केस पे आते हैं सर। अब बेटा x जो है वो कंप्लीटली y के फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं हो पाएगा, x जो है वो कंप्लीटली y के फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं हो पाएगा, बट हम लोग वहाँ पे अगर उसको सॉल्व करें तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन x तुमको बनता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो यही लिखा है forms a quadratic equation in x। तो तुमको क्या करना है बेटा, देखो डेल्टा ग्रेटर देन और equals to zero, delta greater than और equals to zero gives values of y, gives values of y, ऐसे याद रखोगे। Sir delta greater than और इक्वल्स टू जीरो क्यों लेना है वो क्वेश्चन से समझा देता हूँ बेटा, टेंशन ना ले। फर्स्ट केस था एक्स कंप्लीटली आएगा वाई के फॉर्म में। सेकंड केस क्या था बेटा, देखो तुम्ही एक्सला कंप्लीटली वायच्या फॉर्मॅटमध्ये घेऊन येऊ शकत नाही, मग काय होणार आहे सर, तर बेटा एक क्वाड्रॅटिक इक्वेशन इन एक्स तयार होणार आहे। काय तयार होणार आहे, क्वाड्रॅटिक इक्वेशन इन एक्स तयार होणार आहे। मग रेंज फाइंड आउट करण्यासाठी तुम्हाला काय करावं लागेल, तिथं delta greater than और इक्वल्स टू जीरो घ्यावं लागेल। तो इसको अगर मैं सॉल्व करता हूँ बेटा तो ये क्या हो जाएगा, देखो अगर मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करूँ तो ये हो गया मेरा वाई प्लस, काय होणार आहे हा बघा, y plus Y x square काय केलंय तू, याला या साइडला मल्टीप्लाई करने हो, ये इक्वल्स टू में एक्स, तो ये हो गया सर हमारा y x square minus of x plus of y, minus of x plus of y equals to में कितना आ गया बेटा तेरा, तो इक्वल्स टू में आ गया तेरा जीरो। इसके बाद क्या करेंगे, देखो y x square minus x plus of y equals to zero हो गया, तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन एक्स आप इसको कंसिडर करो, it is a quadratic equation in x, it is a quadratic equation, it is a quadratic equation in x हम लोग बोल देंगे इसको, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखें बेटा तो ए का वैल्यू कितना हो जाएगा, ए का वैल्यू हो गया तेरा y, बी का वैल्यू हो गया बेटा तेरा माइनस वन, सी का वैल्यू हो गया तेरा y। अब देखो जब भी हम लोग फंक्शन सॉल्व कर रहे थे बेटा x की वैल्यूज रियल वैल्यूज है ऐसे हम लोग बोल रहे हैं, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का बेसिक टेंथ वाला कंसेप्ट आप लोग याद करो कि अगर x की वैल्यूज रियल है बेटा तो डिस्क्रिमिनेंट को पॉजिटिव होना पड़ेगा, इमेजिनरी रहा तो डिस्क्रिमिनेंट निगेटिव ऐसे बोलते थे तुम लोग। तो for real values of x, for real values of x, for real values of x delta should be greater than और इक्वल्स टू जीरो। तो यही क्यों ले रहे हैं इसको समझो आप। फर्स्ट था बेटा x को कंप्लीटली y के फॉर्म में लेकर आया, वहां से y की पॉसिबल वैल्यूज बताई तो आपको रेंज मिलेगा। सेकंड है बेटा हमको y की पॉसिबल वैल्यूज निकालने के लिए हमने क्या किया, देखो भी x ला मी y च्या फॉर्मॅटमध्ये आणू शकत नाहीये, पण क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन x तिथं क्रिएट होते. आता x च्या ज्या व्हॅल्यूज आहे ते रिअल व्हॅल्यूज आहे आपल्याला माहिती आहे. मग x च्या व्हॅल्यूज जर रिअल असतील तर डिस्क्रिमिनंट डेल्टा काय असणार आहे तुमचा, greater than और इक्वल्स टू झिरो असणार आहे. सो बेटा delta greater than और इक्वल्स टू जीरो है तो ये हो गया हमारा b square minus of four a c, b square minus of four a c should be greater than और इक्वल्स टू जीरो. इसको आप सॉल्व करें, बी का वैल्यू आपका है बेटा माइनस वन, तो ये हो गया माइनस वन की स्क्वायर माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू हो गया बेटा आपका वाई, ए का वैल्यू कितना हो गया आपका तो वाई हो गया, और सी की अगर बात करें तो सी का वैल्यू भी आपका हो जाएगा वाई, और ये ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो, ये हो गया आपका ग्रेटर देन और इक्वल्स टू जीरो. तो इसमें भी आप इसको क्लियर रखोगे. आगे बढ़ते, याला जर मी सॉल्व केलं तर हा काय होणार आहे, one minus one minus four y square, one minus four y square should be greater than और equals to zero, one minus four y square should be greater than और इक्वल्स टू जीरो. तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, one minus of two y, one minus of two y into one plus of two y should be greater than और equals to zero, one minus of two y into one plus two y should be greater than और इक्वल्स टू जीरो. सर यहाँ पे फिर से वेरिएबल का कोएफिशिएंट माइनस है तो उसको आप पहले प्लस करें, या इथून जर मी मायनस साईन बाहेर काढला तर हा होणार आहे two y minus of one, two y plus one. ये क्यों सर, तो बेटा वेविकर मेथड के लिए बोला था, नंबर लाइन पे नंबर प्लॉट करने के लिए क्या बोला गया था, कोएफिशिएंट को प्लस वन बनाया, प्लस वन या फिर आप ऐसे बोल सकते हो प्लस बना दो. तो यहाँ से हमने माइनस साइन को बाहर निकाला, ये क्या करेगा, माइनस से मल्टीप्लाई करेगा तो two y minus of one into two y plus one, और ये हो जाएगा तेरा लेसर दैन और इक्वल्स टू जीरो। मायनसनी दोन्ही साईडला तू मल्टिप्लाय केलं की इनइक्वालिटी अल्टर होणार आहे तुझं। यानंतर काय करायचं, ये एक नंबर लाइन, ये टूवर्ड्स माइनस इन्फिनिटी, ये टूवर्ड्स इन्फिनिटी। यहाँ से अगर देखें बेटा तो y का वैल्यू कितना हो गया, माइनस ऑफ हाफ, और यहाँ से अगर देखें तो y का वैल्यू हो गया तेरा प्लस ऑफ हाफ। हे सुद्धा तुला इथं क्लिअर असायला पाहिजे, y minus half y plus half. Greatest के राइट में हमेशा प्लस प्रोवाइड करेंगे। फैक्टर्स जहाँ से आ रही है उनकी पावर को देखो बेटा, ऑड पावर्स हैं, दोनों भी ऑड टाइम से रिपीट हो रहे हैं तो प्लस माइनस प्लस आ जाएगा, प्लस माइनस प्लस ये आ जाएगा, तो ये भी अपने को क्लियर होगा। लेस दॅन असेल तर कुठून तर कुठपर्यंत येत आहे व्हॅल्यूज ते बघा, तो y belongs to minus half से तो प्लस हाफ, ऐसे इसका आंसर हो जाएगा, y belongs to minus half से तो प्लस हाफ। तो फर्स्ट वे था सर x को कंप्लीटली आप y के फॉर्म में लाओगे। सेकंड वे सर तो बेटा x को कंप्लीटली y के फॉर्म में नहीं ला पाया, बट क्वाड्रेटिक इक्वेशन ही नेक्स्ट बना तो, तो उसमें डेल्टा ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो बोलकर सॉल्व कर, वहाँ से तेरे को पॉसिबल वैल्यूज ऑफ y मिल जाएगा, उसी को हम लोग रेंज बोलते हैं। त्यालाच आपण काय बोलतो बेटा, रेंज। तर ही रेंज फाइंड आउट करण्याची सेकंड वेज आहे की तिथं तुम्हाला क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिळणार आहे। तो माइनस हाफ टू हाफ मतलब ऑप्शन सी आपकी क्या रहेगी बेटा यहाँ पे करेक्ट रहेगी। तो इसके पहले आपको बेटा इनइक्वालिटीज बहुत ज़्यादा क्लियर रहना चाहिए, वेवी कर्व मेथड वगैरह। तो पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाई काढण्यासाठी सुद्धा परत इनइक्वालिटीजच यूज होत आहे, कन्फ्युजन नका करू, आरामात सॉल्व करा त्याला। तो ये था बेटा तुम्हारा second way of finding the range. तो इस टाइप की क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस में मिलने वाली है, डीपीपी में मिलेगी, उसको लगा लेना। और यस आगे बढ़ेंगे। थर्ड वे काय असतो सर, तर थर्ड वे सर्वात जास्त इम्पॉर्टंट वे असणार आहे रेंज फाइंड आउट करायचा। परत आलो थर्ड वेसाठी बघा आता, using the range of standard function, using the क्या बोल रहा है बेटा, range of standard function. Sir standard functions कौन से, अपन ने ग्राफ पढ़ी है बेटा कुछ functions की, जहाँ पे अपन ने पढ़ा क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक पैराबोला रिप्रेझेंट करता है, मॉडचा ग्राफ, मॉडचा ग्राफ व्ही असायचा, ग्रेटेस्ट इंटिजरचा ग्राफ वगैरे आपण बघितलाय, फ्रॅक्शनल पार्ट फंक्शन म्हणजे काय असतो ते सुद्धा आपण बघितलंय। तर मग त्यांचं रेंज जे असतो स्टँडर्ड फंक्शनचं, त्यांचं तुला यूज करायचं इथं। तो जैसे अगर बात करें बेटा तो स्टैंडर्ड functions अपन यहाँ पे लिख देते हैं लेफ्ट साइड में, और राइट साइड में अपन लिख देंगे रेंज। तो यहाँ पे लिख देता हूँ स्टैंडर्ड functions, और यहाँ पे लिख देते हैं बेटा अपन उनका रेंज। अगर मैं बात करूँ कि साइन ऑफ एक्स या कॉस ऑफ एक्स, तो तुम्हाला माहिती असायला पाहिजे साइन ऑफ एक्स किंवा कॉस ऑफ एक्सचं जे आउटपुट असतं ते नेहमी मायनस वन टू वनच्या मधात असतं। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें बेटा तो ये साइन ऑफ एक्स है ना, तो साइन ऑफ एक्स की जो वैल्यू रहेगी ये रहेगी बेटा हमारी माइनस वन से तो वन के बीच में। साइन ऑफ एक्स की जो वैल्यू रहेगी ये रहेगी हमारी माइनस वन से तो वन के बीच में। कॉस ऑफ एक्स, तो कॉस ऑफ एक्स का भी जो आउटपुट रहेगा हमेशा क्या रहेगा हमारा, माइनस वन से तो वन के बीच में रहेगा। कॉस ऑफ एक्स का भी आउटपुट हमेशा क्या रहेगा बेटा हमारा, माइनस वन से तो वन के बीच में रहेगा। उसके बाद अगर बात करें हम लोग तो आपको ध्यान रखना है बेटा कि अगर मॉड ऑफ एक्स से अगर एक फंक्शन है तो मॉड ऑफ एक्स का आउटपुट हमेशा जीरो से तो इन्फिनिटी के बीच में होता है। वैसे एक्सपोनेंशियल फंक्शन बेटा, ठीक आहे, हे लक्षात घ्या, एका एक्सपोनेन्शियल फंक्शनचा आउटपुट सुद्धा नेहमी काय असतो, पॉझिटिव्हच असतो। एक्सपोनेन्शियल फंक्शन हा कधीही निगेटिव्ह आउटपुट देत नाही। लॉगरिथमिक, लॉगरिथम जब चैप्टर अपन ने पढ़ा बेटा, वहाँ पे अपन ने ग्राफ वगैरह पढ़ी है उसकी। तो बेटा लॉग का अपन ने देखो कंडीशन पढ़ा था, logarithm to exponential form, y is equal to log to the base a of, sorry, log to the base a of x। तो इसकी कंडीशंस अपन ने पढ़ी हुई है कि ये जो x है ना, ये कैसे रहता है आपका, हमेशा पॉजिटिव रहता है, इसलिए बोला जाता है बेटा एक्सपोनेंशियल का आउटपुट भी हमेशा पॉजिटिव होता है। तो एक्सपोनेंशियलचा आउटपुट नेहमी पॉझिटिव्ह असतं, हे तुम्हाला डायरेक्टली लक्षात ठेवायचं असतं। मॉड का आउटपुट भी हमेशा पॉजिटिव। और बेटा एक स्क्वायर रूट फंक्शन पढ़ाया था देखो, तो अगर स्क्वायर रूट को फंक्शन बोलना है तो बोला था उसका इनपुट भी पॉजिटिव और उसका आउटपुट भी पॉजिटिव। याचा ग्राफ बघितलेला आपण, स्क्वेअर रूट फंक्शनचा ग्राफ कशा प्रकारे होता, असा राईट ओपनिंग पॅराबोला, बट फक्त फर्स्ट क्वाड्रंटलाच असतो तो, है ना। तो ये एक चीज़ पढ़ा है अपन ने रूट ऑफ एक्स। तो इसका आउटपुट की अगर बात करें बेटा तो क्लोज इंटरवल जीरो से तो इन्फिनिटी हमेशा पॉजिटिव ये आउटपुट देता है। तो ये कुछ स्टैंडर्ड फंक्शन है बेटा जिनकी रेंज हमको जो है यहाँ पे याद रखनी रहती है। तो हे स्टँडर्ड functions यांचं यूज करून आपण कसं क्वेश्चन सॉल्व करणार आहोत ते सुद्धा बघू। इसके साथ बेटा स्टैंडर्ड फंक्शन में एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है उसको याद रखेंगे हम लोग कि एक क्वाड्रेटिक केस थ्री का ही पार्ट बेटा, अगर y is equals to case three का ही पार्ट है ये अभी, ठीक है, कि y is equals to अगर क्या है बेटा आपका y is equals to a x square plus b x plus c, है ना, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो या क्वाड्रेटिक इक्वेशनचे outputs आपण डायरेक्टली लक्षात ठेवू शकतो, या क्वाड्रेटिक इक्वेशनचे outputs आपण डायरेक्टली लक्षात ठेवू शकतो। हा पार्ट आपण क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक सेपरेट चैप्टर सुद्धा बघितला इनिशियली, तिथं बघितलाय। तो अभी तो आप, आप इसको देखो बेटा, डायरेक्टली याद रखो कि इस क्वाड्रेटिक की जो आउटपुट है कोनिक सेक्शन प्लस क्वाड्रेटिक इक्वेशनचा कंसेप्ट मिक्स करून हे जी मी आता लिहिणार आहे ते येतो, ठीक है। तो इस क्वाड्रेटिक की आउटपुट अगर a ग्रेटर देन जीरो रहेगा और a लेस देन जीरो रहेगा तो चेंज होती है बेटा। A ग्रेटर देन जीरो तो ये ओपनिंग अपवर्ड पैराबोला होता है, a लेस देन जीरो रहेगा तो ये ओपनिंग डाउनवर्ड पैराबोला रहेगा। तो इसमें अगर बात करें बेटा तो रेंज यानी y की वैल्यूज आपको डायरेक्टली याद रखना है, minus delta by four a से तो इन्फिनिटी। तू फक्त डायरेक्टली असं लक्षात ठेव, सिंपल सिंपल की एका क्वाड्रॅटिक इक्वेशनची आउटपुट तू डायरेक्टली सांगू शकतो, एका क्वाड्रॅटिक इक्वेशनची आउटपुट तू डायरेक्टली सांगू शकतो। सर सेकंड केस सोबत याला कन्फ्यूज नाही करायचं, इथं एक्सचा क्वाड्रॅटिक इक्वेशन तयार होतो, ठीक आहे, ज्यामध्ये वाय काय करतो, कोइफिशियंट सारखं काम करतो, ठीक है। ये क्वेश्चन से और क्लियर होगा। तो सर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन की डायरेक्टली आउटपुट बता सकते हैं अपन, ए ग्रेटर देन जीरो रहेगा तो y belongs to minus delta by four a से तो infinity, a less than zero अगर रहेगा बेटा तो y की जो वैल्यू रहेगी ये रहेगी माइनस इन्फिनिटी से तो माइनस इन्फिनिटी से तो minus delta by four a, minus infinity से तो minus delta by four a. तो इसको आप ध्यान में रखोगे, क्वेश्चन से मैं उसको क्लियर करता हूँ। एका क्वाड्रेटिक इक्वेशनची आउटपुट जे आहे बेटा ते आपण डायरेक्टली लिहू शकतो, त्याला लक्षात ठेवायचं आहे तुम्हाला। ए ग्रेटर दॅन झिरो असेल तर y is minus delta by four a से तो infinity, a less than zero असेल तर बेटा माइनस इन्फिनिटी से तो minus delta by four a. ठीक है सर, आप क्वेश्चन बताओ, क्वेश्चन से क्लियर होगा। आते हैं बेटा ये क्वेश्चन के ऊपर, है ना। तो जर तुम्ही टेक्स्टबुक वगैरे बघितलं बेटा किंवा शाळेत वगैरे शिकवलं असेल तर तुम्हाला हा कम्प्लिटिंग द होल स्क्वेअर वगैरे शिकवला जातो, तुम्हाला त्याची गरज नाही, डायरेक्टली आपण त्यांचे आन्सर्स लिहू शकतो। बघा इझी असतो हा question. If the domain of the function is minus infinity to infinity then range of the function आपल्याला फाइंड करायचं है। तो बेटा रेंज फाइंड आउट करना है इसमें, और ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक्स का आपको डायरेक्टली दिया हुआ है। तो देखो अभी फर्स्ट वे था एक्स को कंप्लीटली वाई के फॉर्म में लाओ, सेकंड था रीअरेंज करके क्वाड्रेटिक इक्वेशन ही नेक्स्ट बनाओ। ये सेकंड से भी सॉल्व हो सकता है बट उसको अवॉइड करो, उससे भी इजी वे है, ठीक है। आता तो तर पर्टिक्युलरली हा क्वेश्चन जर आपण बघितला तो ये सेकंड से ही सॉल्व होगा, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, ये सेकंड से ही सॉल्व होगा बेटा, ठीक है। इसको ध्यान दो, ये सेकंड और थर्ड से भी सॉल्व हो सकता है। थर्ड कैसे यूज करना है देखो, डायरेक्टली एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है सर आपके पास में यहाँ पे, त्या क्वाड्रेटिकचे डायरेक्टली तुम्ही आउटपुट सांगू शकता। तो यहाँ पे अगर बात करें बेटा तो y is equal to क्या था देखो, x square minus six x plus seven. तो बेटा हा क्वाड्रेटिक इक्वेशन आहे समोर, मग एचं व्हॅल्यू किती आहे इथं तर वन आहे, बीचं व्हॅल्यू किती तर मायनस ऑफ सिक्स, सीचं व्हॅल्यू किती तर सेवन. आता या क्वाड्रेटिक इक्वेशनमध्ये, आता या क्वाड्रेटिक इक्वेशनमध्ये डेल्टा डिस्क्रिमिनंट है ना, तो डिस्क्रिमिनेंट क्या आएगा ये देखते हैं। सो डेल्टा बेटा क्यों डिस्क्रिमिनेंट निकाल रहे हो सर, तो बेटा बोला है ए पॉजिटिव रहेगा तो minus delta by four a से तो इन्फिनिटी, निगेटिव रहेगा तो माइनस इन्फिनिटी से तो minus delta by four a. इसको याद रख, अगर ए पॉजिटिव रहेगा तो तू डायरेक्टली वाई की वैल्यूज लिख सकता है। कैसे बेटा, कोनिक्स का कंसेप्ट प्लस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का कंसेप्ट मिक्स कर कर ये आता है, तो इसको अभी याद ही रखेंगे तुम लोग फंक्शन में। तो ये क्वाड्री, सॉरी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन चैप्टर में मैंने बताया हुआ है कि इसका आउटपुट यही क्यों आता है। तो ये minus delta by four a से तो इन्फिनिटी, आप उसको याद रख लो, ए ग्रेटर देन जीरो है तो। सर यहाँ पे आते हैं ए ग्रेटर देन जीरो है तो पहले आप डेल्टा निकाल लो। डेल्टा होता है बेटा b square minus of four a c. B square अगर करेंगे तो ये हो गया thirty six minus of four into a का वैल्यू हो गया वन, सी का वैल्यू कितना हो गया आपका सेवन। तो ये thirty six minus of twenty eight, तो ये हो जाएगा बेटा हमारा एट। डेल्टा का वैल्यू की अगर बात करें तो डेल्टा का वैल्यू हो जाएगा हमारा एट। तो ये भी क्लियर है।
डेल्टा का वैल्यू आ गया एट। आता काय करायचं बघा, डेल्टा मिळाल्यानंतर ए कसं आहे तुमचं, ए कैसा है बेटा यहाँ पे a is equals to one है, तो ए ग्रेटर देन जीरो है बेटा। अगर ए ग्रेटर देन जीरो रहेगा तो y की जो पॉसिबल वैल्यूज रहेगी हम लोग डायरेक्टली लिख सकते हैं, y बिलोंग्स टू क्या आ गया, माइनस डेल्टा बाय फोर ए से तो इन्फिनिटी, काम खत्म, ठीक है। ये सिंपल याद रखो, आपका काम हो गया। तो y is equals to minus delta by four a से तो इन्फिनिटी, तो ये हो गया बेटा y बिलोंग्स टू, ये क्या हो जाएगा अपना y belongs to minus delta by four a, तो माइनस डेल्टा मतलब कितना हो गया आपका minus of eight upon four a अगर किया तो ये हो गया फोर और ये टू इन्फिनिटी है ना। तो y बिलोंग्स टू कितना आ जाएगा तेरा क्लोज इंटरवल माइनस टू से तो ओपन इंटरवल इन्फिनिटी, y कितना आ जाएगा बेटा क्लोज इंटरवल माइनस टू से तो ओपन इंटरवल इन्फिनिटी तक आ जाएगा। तो ये भी अपने को क्लियर रहना चाहिए था यहाँ पे, इसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, तो सीधे सीधे याद रखेंगे। तो डिपेंड करतोय बेटा कशावर, ए वर डिपेंड करतो। ए पॉजिटिव असेल तर माइनस डेल्टा बाय फोर ए से तो इन्फिनिटी, निगेटिव रहेगा तो बेटा माइनस इन्फिनिटी से तो माइनस डेल्टा बाय फोर ए। तो ये भी अपने को समझ गया। आगे बढ़ते बेटा आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। यहाँ पे आते हैं, इसका रेंज निकालना है सर, याचं काय फाइंड करायचं तुला, रेंज फाइंड आउट करायचं आहे। मग तो कसं फाइंड करणार आहे तू ते बघ। एक्स को एक तो कम्प्लीटली वाई के फॉर्म में लाओ, इससे भी सॉल्व हो जाएगा। त्यानंतर बघून घ्या, याला तुम्ही जर स्क्वेअरिंग केलं, y is equals to कितना है बेटा यहाँ पे देखो, y is equals to root of nine minus of x square है, है ना। तो इसमें बेटा स्क्वेयरिंग कर दो, x कंप्लीटली y के फॉर्म में आ जाएगा। वो वाला मेथड भी आप यूज़ कर सकते हो, फर्स्ट केसनी सुद्धा सॉल्व होऊ शकतो। मग आपण कसं करणार आहोत सर, तर बेटा आता तुम्हाला समजत चलायचं आहे, ठीक है, क्योंकि मैं एक बेस डेवलप कर रहा हूँ। सर यहाँ पे एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रहा है अंदर, हाँ सर ये नाइन माइनस एक्स स्क्वायर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रहा है। तो बेटा क्वाड्रेटिक की आउटपुट तेरे को पता है, तो इसको मैं अभी का जी ऑफ एक्स बोल देता हूँ। जो अंदर nine minus of x square बैठा है ना, इसकी वैल्यूज मेरे को पता है ना, तो इसको मैं अभी का नाइन माइनस एक्स स्क्वायर बोल दिया। तो यहाँ पे ए की अगर बात करें बेटा, तो ए का वैल्यू कितना हो गया माइनस ऑफ वन, बी का वैल्यू जीरो और सी का वैल्यू नाइन। डेल्टा निकाल लेते हैं बेटा, delta is equal to b square minus of four a c. तो डेल्टा का वैल्यू हो गया zero minus four into a का वैल्यू माइनस वन, सी का वैल्यू नाइन। सो डेल्टा का वैल्यू कितना हो रहा है वो देखो, तो ये हो गया बेटा thirty six plus thirty six, ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा प्लस थर्टी सिक्स। तो इसमें भी आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। डेल्टा का वैल्यू हमने फाइंड आउट कर लिया, ये आ गया आपका प्लस थर्टी सिक्स। तो यामध्ये आपण कन्फ्युजन नाही ठेवणार आहोत, इझिली तुम्हाला हा पार्ट समजायला असो। तो डेल्टा अपने को मिल गया, इसमें आगे बढ़ेंगे। डेल्टा अपने को मिल गया, इसमें आगे बढ़ेंगे। डेल्टा मिलने के बाद बेटा अपन जी ऑफ एक्स की पॉसिबल वैल्यूज लिख सकते हैं। डेल्टा मिलने के बाद अपन क्या कर सकते हैं, जी ऑफ एक्स की पॉसिबल वैल्यूज लिख सकते हैं। So now जी ऑफ एक्स की पॉसिबल वैल्यूज अपन कैसे फाइंड आउट करेंगे इसको आप देखोगे। तो नाउ बेटा जी ऑफ एक्स है ना, पहले क्या कर रहे हैं, इस क्वाड्रेटिक की पॉसिबल वैल्यूज निकाल लेंगे। G of x belongs to क्या हो जाएगा देखो, minus delta by four A से तो इन्फिनिटी। यही क्यों लिया सर? बेटा ए फिर से पॉजिटिव है, ए पॉजिटिव है नहीं निगेटिव है सर, ए निगेटिव है, तो जी ऑफ एक्स की वैल्यूज कैसे आएगी वो देखो। ए का जो वैल्यू है तो निगेटिव है, ए इक्वल्स टू कितना है बेटा यहाँ पे माइनस वन है, तो ए कैसा है आपका निगेटिव है, ए is less than zero है। अगर ए लेस देन जीरो रहेगा हमारा, हम लोग क्या बोलेंगे, जी ऑफ एक्स जो है इसकी पॉसिबल वैल्यूज क्या होगी, माइनस इन्फिनिटी से तो माइनस डेल्टा बाय फोर है। देखो बराबर से ए ग्रेटर देन जीरो रहेगा तो ओपनिंग अपवर्ड पैराबोला, आउटपुट असणार आहे त्या क्वाड्रॅटिकचे minus delta by four A to infinity. A less than zero जर असेल तर बेटा तो ओपनिंग डाऊनवर्ड पॅराबोला, त्याचे जर आउटपुट तुला विचारले तर ते काय असणार आहे minus infinity to minus delta by four A. काय असणार आहे ते minus infinity to minus delta by four A असणार आहे। तो बेटा बस इसी का यूज करो आप, so g of x is equals to क्या हो जाएगा, तो g of x is equals to हो गया मेरा g of x belongs to minus infinity से, तो बेटा ये था माइनस डेल्टा अपॉन फोर है ना, तो डेल्टा का वैल्यू था तेरा थर्टी सिक्स, तो ये minus thirty six upon four A, तो ए का वैल्यू कितना है बेटा माइनस ऑफ वन है। तो ये जी ऑफ एक्स की पॉसिबल वैल्यूज आ गए बेटा, जी ऑफ एक्स की पॉसिबल वैल्यूज माइनस इन्फिनिटी से तो नाइन। जी ऑफ एक्स की पॉसिबल वैल्यूज की अगर बात करें तो जी ऑफ एक्स का पॉसिबल वैल्यू क्या होगा, माइनस इन्फिनिटी से तो नाइन आपका आ जाएगा। तो ये हो गया आपका g of x minus infinity से तो नाइन। आगे बढ़ेंगे, जी ऑफ एक्स है अपना माइनस इन्फिनिटी से तो नाइन, यामध्ये मी आता काय करणार आहे, delta is equals to thirty six था, ठीक है, ए लेस देन झिरो तो g of x minus infinity से तो माइनस डेल्टा बाय फोर है। आता प्रॉपरली बघा, जी ऑफ एक्स म्हणजे काय होतं तुमचा nine minus of x square होता। ये देखो बेटा जी ऑफ एक्स यानी nine minus of x square था। इसके बाद क्या करना है सर, तो बेटा इसके बाद में इनको स्क्वायर रूट्स के अंदर डालना है। इनके बाद क्या करना है, इसको स्क्वायर रूट के अंदर डालना है। हमको इसकी वैल्यू नहीं चाहिए थी, इसकी स्क्वायर रूट की वैल्यू चाहिए थी, तो इसको बोल दिया बेटा मैंने वन, इसको क्या बोल दिया हमने वन बोल दिया। यानंतर काय करणार आहोत बघा, to apply square root, to apply square root क्या करना है सर, बेटा इस फंक्शन का हमको आउटपुट निकालना था, तो हमने देखा उसमें एक क्वाड्रेटिक आ रहा है, तो हमने उस क्वाड्रेटिक की आउटपुट पहले निकाल दी, बट सर उस क्वाड्रेटिक की आउटपुट अपने को नहीं चाहिए थी, उसके स्क्वायर रूट की आउट वैल्यूज अपने को चाहिए थी, तो उस क्वाड्रेटिक की आउटपुट निकाल दी। अब उसको स्क्वायर रूट में डालना है बेटा तेरे को, तो स्क्वायर रूट में डालने के लिए वो जो वैल्यू है वो हमेशा कैसे चाहिए तेरा, पॉजिटिव चाहिए। इसको बोल दे तू टू, तो फ्रॉम वन एंड टू उसकी तेरे को पॉसिबल वैल्यूज मिल जाएगी फ्रॉम वन एंड टू। ये क्या हो गया देखो बेटा, nine minus of x square जो है ये आ गया तेरा जीरो से तो नाइन के बीच में, nine minus of x square जो है ये क्या आ गया तेरा जीरो से तो नाइन के बीच में आ गया, ये भी क्लियर है। वन एंड टू का इंटरसेक्शन करोगे तो बेटा ये बोल रहा है माइनस इन्फिनिटी से तो नाइन, ये बोल रहा है आपको जीरो से ऊपर होना चाहिए स्क्वायर रूट अप्लाई करने के लिए। इन दोनों का कर दिया आपने इंटरसेक्शन। आता स्क्वायर रूट अप्लाई करा बेटा तो ये हो गया रूट ऑफ जीरो, ये root of nine minus of x square और ये हो गया रूट ऑफ नाइन। आराम से बैठो, इसके बाद और एक क्वेश्चन करने वाले हैं इस पैटर्न का, तो आपको क्लियरली समझ जाएगा। काय करायचं तुम्हाला रेंज फाइंड आउट करण्यासाठी, तुम्ही कशाचा यूज करताय बेटा, एक क्वाड्रॅटिकचे आउटपुट्स तुम्हाला डायरेक्टली माहिती आहे, या कन्सेप्टचा यूज तुम्ही करताय बेटा। एका क्वाड्रॅटिकचे आउटपुट्स तुम्हाला डायरेक्टली माहिती आहे, या कन्सेप्टचा आपण इथं यूज करतोय। तो एक क्वाड्रॅटिक के output sir a greater than zero रहेगा तो माइनस डेल्टा बाय फोर ए से तो इन्फिनिटी, लेस देन जीरो रहेगा तो माइनस इन्फिनिटी से तो माइनस डेल्टा बाय फोर है, ऐसे अपन उसको बोलते हैं। स्क्वायर रूट अप्लाई करेंगे, क्या हो जाएगा बेटा देखो स्क्वायर रूट अप्लाई करने के बाद में तो ये हो गया अपना जीरो और इसको आप बोल दोगे वाई और इसको आप बोल दोगे थ्री, तो ये हो गया बेटा अपना y belongs to close interval zero से तो क्लोज इंटरवल थ्री, इसको बोल देंगे अपन y belongs to close interval zero से तो close interval three. Option B will be your correct answer. Properly बघा, या फंक्शनचं रेंज मला फाइंड करायचं होतं, त्यामध्ये क्वाड्रॅटिक इक्वेशन येत होता, त्या क्वाड्रॅटिकची मी रेंज पहिले फाइंड आउट करून टाकली है ना। ए निगेटिव है सर तो इस क्वाड्रेटिक की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से तो माइनस डेल्टा बाय फोर ए रहेगी, उस पर स्क्वायर रूट अप्लाई करना है। तो बेटा स्क्वायर रूट अप्लाई करने के लिए हमने क्या किया, उसके अंदर का एक्सप्रेशन पॉजिटिव होना चाहिए, इसका यूज़ किया। ऐसी और एक क्वेश्चन बता रहा हूँ, प्रॉपरली देखोगे तो आपण काय करतो बेटा, एका क्वाड्रॅटिकचे आउटपुट डायरेक्टली फाइंड करू शकतो है ना। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक स्टैंडर्ड फंक्शन है, उसकी आउटपुट अपने को पता है, उसका यूज करके गिवन फंक्शन की हम लोग आउटपुट निकालते हैं। सर इसका भी रेंज निकालना है तो क्या करेंगे देखो बेटा, एक क्वाड्रेटिक दिख गया, हाँ सर दिख गया, उस क्वाड्रेटिक को अभी का जी ऑफ एक्स बोल दे, जैसे पिछले क्वेश्चन में किया तूने, तो लेट जी ऑफ एक्स बोल देते हैं इसको, है ना। तो let g of x is equal to three x square minus four x plus five तूने बोल दिया इसको। अब इस क्वाड्रेटिक की आउटपुट तो निकाल ले बेटा, वो कैसे निकालेगा सर, ए का वैल्यू थ्री है, बी का वैल्यू माइनस ऑफ फोर है, सी का वैल्यू फाइव है। तो डिस्क्रिमिनेंट डेल्टा आप पहले निकाल लोगे, b square minus of four a c, तो डेल्टा का वैल्यू आ गया बेटा, बी स्क्वायर किया तो sixteen minus four into a का वैल्यू थ्री, सी का वैल्यू फाइव, तो ये हो गया sixteen minus, sixteen minus sixty ये हो रहा है ना, तो ये वैल्यू आएगा बेटा माइनस ऑफ फोर्टी फोर, ठीक है। यहाँ पे आते हैं सर ए का वैल्यू कितना है, थ्री है। ए का वैल्यू थ्री है मतलब a is greater than zero है। अगर ए ग्रेटर देन जीरो है बेटा तो जी ऑफ एक्स जो है वो कैसे होगा, आउटपुट अपन इसका लिख सकते हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन था जी ऑफ एक्स, पिछले क्वेश्चन में भी यही किया था। इस क्वाड्रेटिक को अपन ने ले लिया बाहर, उसकी आउटपुट निकाल दी। कैसे, ए लेस देन जीरो रहेगा तो माइनस इन्फिनिटी से तो माइनस डेल्टा बाय फोर है, तो ग्रेटर देन जीरो रहेगा तो बेटा ये रहता है तेरा minus delta by four A से लेके तो infinity, minus delta by four A से लेके तो infinity, minus delta by four A से लेके तो इन्फिनिटी। तो ये भी ठीक है सर, आगे बढ़ेंगे। हा होता तुमचा जी ऑफ एक्स, हा होता तुमचा g of x minus delta upon four A से लेके तो इन्फिनिटी। तो बेटा यहाँ पे वैल्यूज रख दे तो जी ऑफ एक्स की वैल्यूज की अगर बात करें, जी ऑफ एक्स कसं येणार आहे ते बघ। जी ऑफ एक्स की अगर बात करें तो जी ऑफ एक्स हो गया तेरा, g of x belongs to minus delta by four A, तो ये हो गया बेटा अपना फोर्टी फोर अपॉन फोर ए अगर मैं करूँ तो फोर ए यानी कितना हो गया तेरा ट्वेल्व हो गया, माइनस का आ गया सर, तो बेटा माइनस ये माइनस के चलते इसको कैंसिल आउट कर दिया है, तो अप टू इन्फिनिटी। तो ये हो गया जी ऑफ एक्स की पॉसिबल वैल्यूज कितनी आ रही है, इलेवन बाई थ्री से तो इन्फिनिटी। तो सर ये क्वाड्रेटिक की आउटपुट आपको मिल चुकी है। तो ये जो वैल्यू है बेटा three x square minus four x plus five, इसकी वैल्यूज तेरे को पता है, ये इलेवन बाई थ्री से तो इन्फिनिटी के बीच में रहेगी। बट सर इसकी वैल्यूज नहीं चाहिए, इसके ऊपर लॉग जब आप अप्लाई करोगे उसकी वैल्यूज चाहिए। या क्वाड्रेटिकवर तू जेव्हा लॉग अप्लाय करणार आहे त्याच्या व्हॅल्यूज तुला पाहिजे। मग काय करायचं तो बेटा या वैल्यूज आल्यानंतर काय करतोय प्रॉपरली बघ। इसके पहले अपन ने बेटा क्वाड्रेटिक की आउटपुट निकाल कर उस पर स्क्वायर रूट अप्लाई किया था, तो पहले स्क्वायर रूट की कंडीशन को कंसिडर किया था कि स्क्वायर रूट के अंदर का एक्सप्रेशन पॉजिटिव होना चाहिए। स्क्वायर रूट के अंदर का एक्सप्रेशन कैसे होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। मग आता तू काय करतोय बेटा बघ प्रॉपरली। या केसमध्ये आपण काय करतोय, एक क्वाड्रॅटिकची आउटपुट मिळाल्यानंतर आपण त्यावरती लॉग अप्लाय करतोय। मग लॉग आपण कशावरही अप्लाय करू शकतो का, तर नाही सर, लॉग आपण कशावरही अप्लाय करू शकत नाही। लॉग अप्लाय करण्यासाठी तो नंबर पॉजिटिव पाहिजे, ठीक है। सो टू अप्लाई लॉग, यहाँ पे क्या लिखेंगे बेटा ध्यान दे, to apply log, apply log, log को अप्लाई करने के लिए बेटा ये जो नंबर है लॉग का, लॉग के अंदर वाली जो पार्ट है ये कैसे होनी चाहिए थी, पॉजिटिव होनी चाहिए थी, जीरो होना चाहिए, जीरो से ग्रेटर होना चाहिए था। फ्रॉम वन एंड टू दोघांचं इंटरसेक्शन घे। कॉमन पोर्शन जर तू घेतला बेटा तर हा म्हणतो झिरोपेक्षा मोठा, हा म्हणतो इलेवन बाय थ्रीपेक्षा मोठा, ऊपर वाला ही पार्ट आएगा बेटा। तो ये हो गया three x square minus of four x plus five और ये लेस देन इन्फिनिटी, ये भी ठीक है सर। अब अप्लाई कर दो बेटा लॉग दोनों साइड में, तो ये हो गया लॉग ऑफ इलेवन बाई थ्री, ये हो गया बेटा log of Three x square minus of four x, log of three x square minus of four x plus five, और ये हो गया बेटा लॉग ऑफ इन्फिनिटी। तो सर वैल्यूज़ के लिए कुछ चीज़ें ध्यान में रखो। लॉग वन ची वैल्यू ज़ीरो असतो, log of zero is minus infinity, log of infinity is infinity. ये कुछ चीज़ें आप याद रखें बेटा, ठीक है। तो ये लॉग का जो ग्राफ है वही से आती है ये सारी चीज़ें। लॉग ऑफ झिरो झिरो नसतो, ठीक आहे, कधी चुकीने लॉग झिरो आला त्याला झिरो नका लिहू, तो माइनस इन्फिनिटी असेल। लॉग ऑफ इन्फिनिटी इन्फिनिटीच असतो बेटा। तो ये हो गया लॉग ऑफ इलेवन बाई थ्री, ये हो गया आपका वाई, और ये हो गया बेटा आपका इन्फिनिटी। तो वाई का value log of eleven by three से लेके तो इन्फिनिटी, ऑप्शन बी आपका करेक्ट रहेगा। एंड पॉइंट को इंक्लूड किया है, एंड पॉइंट को इंक्लूड किया हुआ है। तो काय करताय बेटा बघा प्रॉपरली तुम्ही, एका क्वाड्रॅटिकचे आउटपुट आपण फाइंड करू शकतो, एका क्वाड्रॅटिकचे आउटपुट्स आपण काय करू शकतो, डायरेक्टली फाइंड करू शकतो। त्याचं यूज करून तुम्ही गिवन फंक्शनचं काय केलं आहे बेटा, इथं रेंज फाइंड आउट केलं आहे। मग सर तुम्ही साइन एक्स कॉस एक्स यांची रेंजसुद्धा आम्हाला लक्षात ठेवायला लावलेली आहे, त्याचं कसं यूज करायचं वो भी क्वेश्चंस पढ़ेंगे बेटा। पहले आप ये समझ लो कि एक क्वाड्रेटिक आया है तो क्वाड्रेटिक के आउटपुट आप पहले लिख सकते हो, उस पर आप स्क्वायर रूट अप्लाई भी कर सकते हो, उस पर लॉग भी अप्लाई कर सकते हो, और उसके बाद में भी उसकी आउटपुट आप बता सकते हो। बस वो अप्लाई करने से पहले उसकी कंडीशन को आप कंसिडर करो, है ना। ये टू जो पॉईंट लिहितोय त्याला बघ, वन आणि टूचं इंटरसेक्शन घ्यायचं, त्यानंतरच ते अप्लाय करायचं। स्क्वेअर रूट अप्लाई करायचं असेल तर स्क्वेअर रूट अप्लाई कर, लॉग अप्लाई करायचं असेल तर लॉग अप्लाई कर। तो ये सारी चीज़ें जो है बेटा अपने को यहाँ पे क्लियर रहनी चाहिए। यस, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट बघा, रेंज फाइंड आउट करत असताना काही बेसिक लॉज आहे बेटा, त्यांचं तुम्हाला यूज होणार आहे। Law of square, law of reciprocal हे काय असतात यांना समजून घ्या। त्यानंतर परत रेंजच्या क्वेश्चन्सवर वापस येऊ। रेंजचे क्वेश्चन्स अजून बाकीचे बेटा। थर्ड जो तुमची केस आहे त्याची अजून क्वेश्चन्स आहे, मोस्ट ऑफ दी क्वेश्चन्स त्याच केसवर असतात। पहिल्या दोन तीन केसेस तर इजीच आहे, पहिली फर्स्ट केस तो बहुत ईजी है, एक्स कंप्लीटली वाई के फॉर्म में आएगा, वहाँ से वाई की पॉसिबल वैल्यू बताओगे। सेकंड केस था sir quadratic equation in x बनेगा, डेल्टा ग्रेटर देन जीरो लेकर सॉल्व करो। थर्ड था सर स्टैंडर्ड functions का रेंज का आप यूज़ करोगे और गिवन फंक्शन का रेंज निकालोगे। तो बेटा त्यामध्ये आता काही लॉज यूज होतात, त्याला समजून घ्या। लॉ ऑफ स्क्वायर क्या बोल रहा है देखो, both the side of inequality are of same sign. जैसे देखो, अगर मैं आपको बोल रहा हूँ बेटा कि x की वैल्यू जो है वो वन से तो थ्री के बीच में, तो एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू रहेगी वो क्या रहेगी, देखो डायरेक्टली इसका स्क्वायर कर दो और इसका स्क्वायर कर दो, तो वन से तो नाइन के बीच में रहेगी सर। अगर x की वैल्यूज पता है तो एक्स स्क्वायर की वैल्यूज आपने यहाँ पे फाइंड आउट की। अगर मैं बोल रहा हूँ बेटा कि x की वैल्यूज जो है वो माइनस फोर और माइनस टू के बीच में है, मतलब दोनों पॉजिटिव थे बेटा नंबर पहले, अब दोनों कैसे है, निगेटिव है, इसलिए बोला है आर ऑफ सेम साइन। दोन्ही नंबर एकतर पॉझिटिव्ह असेल किंवा दोन्ही नंबर कसे असेल, निगेटिव्ह असेल, तर त्याच्या स्क्वेअरच्या वैल्यूज फाइंड करना इजी होऊन जातो। तो बेटा अगर मैं यहाँ पे स्क्वायर करूँ तो ये हो गया हमारा सिक्सटीन, अगर मैं डायरेक्टली स्क्वायर करूँ तो ये हो गया बेटा हमारा सिक्सटीन और ये वैल्यू हो गया बेटा मेरा फोर। अब क्या करना है आपको, देखो थोड़ा ध्यान देकर पढ़ो, फोर से बड़ा और सिक्सटीन से छोटा होगा, फोर से बड़ा और सिक्सटीन से छोटा होगा। तो बेटा इसको सिंपल ध्यान रखें आप कि अगर दोनों पॉजिटिव या दोनों निगेटिव है, आर ऑफ सेम साइन बोला ना, then square on both side, then square on both side, ऐसे याद रख दो। अगर दोनों पॉजिटिव और दोनों निगेटिव है तो बेटा कुछ सोचना नहीं है आपको। अगर आपको x की वैल्यूज़ पता है और उसके स्क्वायर की वैल्यूज़ पता करना है तो आप दोनों साइड में क्या कर दो, सीधे स्क्वायर कर दो, आपको एक्स स्क्वायर की पॉसिबल वैल्यूज़ मिल जाएगी। सेकंड केस बघा, जर एक पॉझिटिव्ह आणि एक निगेटिव्ह असेल तर मग काय करणार आहात? If one is positive and one is negative, one is negative, then उसका स्टेटमेंट कंप्लीट करेंगे, पहले इसको समझ लो। अगर बेटा x का एक वैल्यू पॉजिटिव है और एक वैल्यू निगेटिव है, जैसे ये लिख रहा है माइनस थ्री से लेके तो फाइव के बीच में, x का वैल्यू मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, माइनस थ्री से लेके तो फाइव के बीच में, तो आप एक्स स्क्वायर की वैल्यूज बताओ, किसकी वैल्यूज बताओ, एक्स स्क्वायर की वैल्यूज बताओ। तो ध्यान, ध्यान दोगे बेटा, एक्स स्क्वायर की वैल्यूज होगी बेटा आपकी, अगर आप डायरेक्टली स्क्वायर करोगे तो इस बार गलत होगा, सच सोच के देखो, अगर मैं डायरेक्ट स्क्वायर करूँ तो ये नाइन आएगा और ये फिफ्टीन आएगा, जो कि रॉन्ग होगा बेटा। क्यों रॉन्ग होगा सर? माइनस थ्री और फाइव के बीच में जीरो आता है, आता है सर बेटा, जीरो का स्क्वायर जीरो इसमें नहीं आ रहा है, इनके बीच में वन आता, उसका स्क्वायर वन होता, जो कि इसके बीच में नहीं आएगा। तो बेटा जब एक निगेटिव और एक पॉजिटिव है, डायरेक्टली स्क्वायर ना करें, डायरेक्टली स्क्वायर ना करें, फिर क्या करें सर? जेव्हा दोन्ही निगेटिव्ह दोन्ही पॉझिटिव्ह आहे, तुम्ही दोन्ही साईडला स्क्वेअर करा, एक्स स्क्वेअरच्या पॉसिबल व्हॅल्यूज तुम्हाला मिळतील। जेव्हा एक पॉझिटिव्ह आणि एक निगेटिव्ह असेल तर तुम्हाला दोन्ही साईडला डायरेक्टली स्क्वेअरिंग नाही करायचे का? तर बेटा तुम्हाला डायरेक्टली स्क्वेअरिंग केल्यानंतर, डायरेक्टली स्क्वेअरिंग केल्यानंतर एक्स स्क्वेअरच्या पॉसिबल व्हॅल्यूज मिळत नाही। तो इसमें करना है बेटा आपको जीरो से ग्रेटर स्क्वायर, इसका स्क्वायर नाइन, इसका ट्वेंटी फाइव, बड़ा स्क्वायर ट्वेंटी फाइव है तो ये लिखा आपने ट्वेंटी फाइव, तो इसको आप याद रखो। Then zero to greater square, zero to greater square, ऐसे आप सिंपल इसको याद रखें। जैसे देखो बेटा साइन एक्स की जो वैल्यूज है वो क्या होती है, साइन एक्स की वैल्यूज होती है सर माइनस वन से तो वन के बीच में, है ना, माइनस वन से तो वन के बीच में। और अगर मैं आपको बोल रहा हूँ बेटा कि साइन स्क्वायर ऑफ एक्स की वैल्यू बताओ तो ये हो जाएगा zero to greater square one, काम खत्म। एक निगेटिव एक पॉजिटिव रहेगा तो आपको समझ जाना चाहिए। जैसे देखो बेटा ये माइनस फाइव से तो टेन है, तो एक्स स्क्वायर की अगर मैं बात करूँ तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या रहेगा, झिरो से लेके तो ग्रेटर स्क्वायर, तो झिरो से लेके तो हंड्रेड। तर एक्सच्या व्हॅल्यूज माहिती असेल आणि त्याच्या स्क्वेअरच्या व्हॅल्यू तुम्हाला माहिती करून घ्यायच्या असेल तर तुम्ही काय करणार आहात, लॉ ऑफ स्क्वेअरचा यूज करणार आहात। लॉ ऑफ स्क्वेअर काय असतो हे समजून घ्या। आपको एक फंक्शन की वैल्यू पता है, उसके स्क्वायर की वैल्यू भी आप बेटा वहाँ पे बता सकते हो, और उसके लिए आपको क्या करना है, लॉ ऑफ स्क्वायर का यूज़ करना है। यस, आगे बढ़ेंगे। इसका यूज़ कहाँ करेंगे सर, तो बता, वो बताता हूँ। पहले लॉ ऑफ स्क्वायर रेसिप्रोकल भी समझ ले। ये क्या बोल रहा है देखो, ये both the side of inequality है वो सेम साइन, मतलब इसमें क्या बेटा एक्स की वैल्यूज पता है और वन बाय एक्स की वैल्यूज पता करना है। यामध्ये काय करणार आहे तू, एक्सच्या वैल्यूज तुला माहिती आहे आणि वन बाय एक्सच्या वैल्यूज तुला माहिती करायची है। एक्स की वैल्यूज की अगर बात करें बेटा तो एक्स का वैल्यू कितना है यहाँ पे वो देखो, एक्स का वैल्यू है तेरा टू से तो फोर ले लेता हूँ रैंडमली। तो वन बाय एक्स की वैल्यूज के लिए डायरेक्टली रेसिप्रोकल लो और साइंस को अल्टर कर दो। साइंस को क्या कर दो बेटा, अल्टर कर दो। तो अगर दोनों साइन सेम साइन के रहेंगे तो क्या करना है, then take reciprocal, take reciprocal and alter the sign, ऐसे बोल दो, अल्टर द साइन। सिंपल आपको ध्यान में रखना है बेटा। इसको क्या करना है आपको, डायरेक्टली रेसिप्रोकल लेना है और साइन को अल्टर कर देना है। साइनला काय करायचंय तुम्हाला, अल्टर करायचंय। बेसिक एग्जाम्पल टू बघा, अगर मैं बोल रहा हूँ कि ये माइनस सिक्स से लेके माइनस थ्री के बीच में एक्स की वैल्यूज है तो वन बाई एक्स की वैल्यूज क्या रहेगी, तो बेटा ये हो गया माइनस वन बाई सिक्स, ये वन बाई एक्स और ये माइनस वन बाई थ्री, है ना। इनइक्वालिटी को आप अल्टर कर दो, ये लेसर देन था, ये ग्रेटर देन हो गया, ये लेसर देन था, ये भी क्या हो गया आपका ग्रेटर देन हो गया। तो इनइक्वालिटी तुम्हाला अल्टर करायचं रेसिप्रोकल घेऊन। हे कधी करायचे, जब क्या रहेंगे बेटा, दोनों सेम साइन के रहेंगे, दोनों सेम साइन के रहेंगे। अगर एक पॉजिटिव और एक निगेटिव रहेगा तो सर बेटा एक पॉजिटिव और एक निगेटिव के लिए बता रहा हूँ, if one positive one negative, if one positive and other is negative then, तो स्टेटमेंट भी कंप्लीट कर देता हूँ। देन आपको ध्यान रखना है split at zero and follow same process. इसका मतलब सर बेटा एग्जाम्पल पे से बताऊंगा, प्रॉपरली ध्यान दे। यहाँ पे क्या बोला तेरे को कि अगर x की वैल्यूज पता है और वन बाय एक्स की वैल्यू पता करना है तो क्या कर, डायरेक्टली रेसिप्रोकल ले और इनइक्वालिटी को अल्टर कर। स्क्वायर की केस में क्या बोला था सर, दोनों सेम साइन के रहेंगे तो डायरेक्टली स्क्वायर करो। रेसिप्रोकल की केस में डायरेक्टली रेसिप्रोकल लो, इनइक्वालिटी को अल्टर करो। अब एक पॉजिटिव और एक निगेटिव रहेगा तो वहां पे बोला था सर आपने जीरो टू ग्रेटर स्क्वायर, यहाँ पे क्या, तो बेटा यहाँ पे बोल रहा है पहले जीरो पे स्प्लिट करो। एग्जाम्पल देख, अगर मैं बोल रहा हूँ कि एक्स की जो वैल्यूज है एक निगेटिव है और एक पॉजिटिव है, तो तू क्या करेगा बेटा, पहले इसको तू जीरो पे स्प्लिट कर, ऐसे क्या किया तूने, पहले इसको जीरो पे स्प्लिट कर दिया, ठीक है सर, जीरो पे स्प्लिट कर दिया, माइनस थ्री से जीरो और जीरो से फोर, तो कंबाइंडली आ गया। जीरो पे स्प्लिट करने के बाद क्या करना है, फॉलो सेम बोल रहा है बेटा, तो ये माइनस वन बाई थ्री हो गया, ये वन बाई एक्स हो गया और ये वन बाई जीरो हो गया, और ये हो गया वन बाई जीरो, ये वन बाई एक्स और ये one by four. Inequality alter कर देगा, इनइक्वालिटी अल्टर कर देगा, ये भी ठीक है सर। जीरो पे स्प्लिट किया और फॉलो सेम प्रोसेस, ठीक है। तो ये आया बेटा माइनस वन बाई थ्री, ये आया वन बाई एक्स। अब ध्यान दो, one by zero tends to infinity होता है। अब बेटा देखो माइनस वन बाई थ्री से नीचे जा रहा है ना, तो कहाँ तक जा सकता है, माइनस इन्फिनिटी तक जा सकता है। प्रॉपरली देखो, कोई बच्चा बोलता है सर इसको आपने माइनस इन्फिनिटी लिखा और इसको आपने प्लस इन्फिनिटी लिखा, ऐसे क्यों? तो बेटा देख, ध्यान दे, इसमें ऐसे हो रहा है कि माइनस वन बाई थ्री से नीचे जा रहा है ना, तो नीचे जा रहा है तो कहाँ तक जा सकता है, तो सर वो जा सकता है माइनस इन्फिनिटी तक। यहाँ पे क्या हो रहा है सर, वन बाय फोर से ग्रेटर हो रहा है, तो वन बाय फोर से ग्रेटर हो रहा है तो ऊपर कहाँ तक जा सकता है बेटा, तो ऊपर जा सकता है प्लस इन्फिनिटी तक। तो ये भी तेरे को क्लियर होना चाहिए, एक निगेटिव एक पॉजिटिव रहेगा, तो जीरो पे स्प्लिट कर और सेम प्रोसेस फॉलो कर। याला म्हणतात बेटा law of reciprocal and law of square. Sir यांचं यूज कसं करायचं, तो इसको आप देख लो बेटा, वापस मैं एक बार आपको स्टैंडर्ड functions की जो रेंज है इस पे लेकर आ रहा हूँ। साइन एक्स का minus one two one, cos x का minus one two one, mod of x का बेटा root of sorry zero to infinity, exponential फंक्शनचं zero to infinity. मग यांचे बेस क्वेश्चंस तो जनरेट करतो, ठीक है, इन पे बेस बेटा वो क्वेश्चन जनरेट करता है और उस केस में आपका वो यूज़ करेगा law of square, law of reciprocal वगैरह, ठीक है। तो अगर मैं मान लो क्वेश्चन दे रहा हूँ आपको, find the range of, find the range of y is equal to, simple question से स्टार्ट करते हैं, two sine square of x plus three, याचं काय फाइंड करायचं आहे मला, रेंज फाइंड आउट करायचं आहे। इस फंक्शन का अपने को क्या फाइंड आउट करना है बेटा, तो इस फंक्शन का अपने को रेंज फाइंड आउट करना है। तो क्या करें सर, तो बेटा अगर इसका तेरे को रेंज फाइंड आउट करना है तो अपन क्या करेंगे वो ध्यान दे। इसका अगर रेंज फाइंड आउट करना है तो सर रेंज फाइंड आउट करने के लिए आपने तीन तरीके बताए। एक्स को कंप्लीटली वाई के फॉर्म में लाओ, जो कि पॉसिबल नहीं है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन एक्स बनाओ, वो भी नहीं। सर यहाँ पे साइन दिख रहा है, उसकी वैल्यूज मेरे को पता है। जैसे अपन ने क्वाड्रेटिकचे क्वेश्चन सॉल्व केले ना, की क्वाड्रॅटिकचे आउटपुट्स आपल्याला माहिती आहे, त्याचा यूज करून आपण समोर समोर घेत गेलो। तो यहाँ पे भी वही करेंगे बेटा। हम यहाँ किसका वैल्यू पता है, we know sine एक्सच्या वॅल्यूज आपल्याला माहिती आहे, we know sine एक्सच्या ज्या वॅल्यूज आहे बेटा ते काय आपल्याला माहिती आहे, कुठून तर कुठपर्यंत असतात, तर साइन एक्सच्या ज्या वॅल्यूज असतात त्या असतात मायनस वन टू वनच्या मधात, ये भी ठीक है सर। तो बेटा साइन स्क्वायर ऑफ एक्स की जो वैल्यू है वो क्या रहेगी सर, ये एक निगेटिव और एक पॉजिटिव है तो आप जीरो से तो ग्रेटर स्क्वायर ले लोगे, ये भी ठीक है sir. Two sine square x की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू से दोनों साइड में मल्टीप्लाई कर दें, तो बेटा two sine square of x की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो दोनों साइड में टू से मल्टीप्लाई किया तो ये भी टू हो गया, प्लस थ्री कर दो दोनों साइड में, तो आपको प्लस थ्री अगर आपने किया बेटा तो ये किसकी वैल्यू मिल रही है, देखो two sine square of x plus three, और ये भी हो गया बेटा तेरा टू प्लस थ्री, तो ये हो गया थ्री, ये हो गया two sine square of x plus three, और ये हो गया आपका फाइव, तो ये हो गया बेटा वाई तुम्हारा जो कि आ रहा है थ्री से तो फाइव के बीच में। तो बेटा आपने फंक्शन का रेंज फाइंड आउट कर दिया, कैसे बेटा, साइन एक्स का वैल्यू अपने को पता था, उसका यूज़ करके पूरा गिवन फंक्शन का रेंज हमने यहाँ पे फाइंड किया। तो इसको भी आप अच्छे से समझ लोगे। जर आपल्याला साइन एक्सच्या व्हॅल्यूज माहिती आहे तर त्यांचं यूज करून एक फंक्शन त्यांनी कन्स्ट्रक्ट केलेलं, त्याच्या व्हॅल्यूजसुद्धा आपण इथं फाइंड करू शकतो। और देखते हैं बेटा, ये क्वेश्चन है जो रिसेंटली मेंस के अंदर पूछा गया था कि y is equals to one upon two cos of x minus of three, इसका भी रेंज निकालना है सर। देखते हैं बेटा, इसमें लॉ ऑफ स्क्वायर यूज हुआ था, इसमें आते हैं, इसमें क्या यूज होगा उसको भी देख लेते हैं। तो सर यहाँ पे मेरे को किसकी वैल्यू पता है, तो कॉस एक्स की, तो उससे ही स्टार्ट कर बेटा। We know, we know cos एक्सच्या ज्या व्हॅल्यूज असणार आहे ते काय असणार आहे ते बघा। वी नो कॉस एक्स की जो वैल्यू है बेटा ये क्या होगी, माइनस वन से तो वन के बीच में होगी, ये भी ठीक है सर। तो बेटा टू कॉस एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो ये हो जाएगी सर आपकी माइनस टू से तो टू के बीच में। टू कॉस एक्स की वैल्यू काय असणार आहे, माइनस टू टू टूच्या मधात। माइनस थ्री की वैल्यू माइनस कर दो, माइनस थ्री कर दो दोनों साइड में, तो two cos of x minus of three, इसका वैल्यू क्या रहेगा बेटा ये देख लेते हैं। तो ये हो गया हमारा माइनस ऑफ फाइव, ये two cos of x minus of three, और ये हो गया मेरा माइनस ऑफ वन। हाँ काय बनला तुमचा माइनस ऑफ वन बनतो, ठीक है सर। बट इसकी वैल्यू नहीं निकालना है सर हमको, क्या निकालना है, इसके रेसिप्रोकल की वैल्यू निकालना है। किसका वैल्यू फाइंड आउट करना है बेटा अपने को, इसके रेसिप्रोकल का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ये भी ठीक है। तो बेटा याच्या वैल्यू फाइंड आउट करायचे, माइनस फाइव हो गया, इधर आ गया माइनस वन, ठीक है सर, दोनों सेम साइन के हैं। तो बाय लॉ ऑफ रेसिप्रोकल दोनों सेम साइन के हैं बेटा। देखो अगर एक पॉजिटिव रहता एक निगेटिव रहता तो जीरो पे स्प्लिट करते हैं। तो by law of reciprocal, by law of reciprocal directly reciprocal ले लोगे और इनइक्वालिटी को अल्टर करते हैं सर, इनइक्वालिटी को अल्टर कर देते हैं, ये ठीक है। तो ये माइनस वन बाय फाइव, याला तू बोलणार आहे वाय आणि हा तुझा माइनस ऑफ वन, तो minus of one by five We know that minus one to वनच्या मधात कॉस एक्स असतो। तो ये रेंज अपन ने यहाँ पे फाइंड आउट किया बेटा, इसको देख लोगे तो इसमें अपने को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कैलकुलेशन में एकदा बघून घेतो काही प्लस माइनसचा फरक पडला है का, तो नहीं पड़ा है। रेसिप्रोकल लेने के बाद इनइक्वालिटी अल्टर कर दिया, ठीक है, बराबर ही है, ठीक है, कोई कंफ्यूज मत हो जाना, ऐसे है बेटा ये माइनस वन से राइट में जाएगा, माइनस वन बाय फाइव इधर रहेगा, ये जीरो रहेगा, तो करेक्ट ही है, माइनस वन से राइट में जाएगा माइनस वन बाय फाइव तक, वरना इनइक्वालिटी को लेकर सोचोगे कि सर ये वैल्यूज़ हो नहीं सकती, बेटा हो सकती है वो वैल्यूज़, उसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यस, तो आज का जो लेक्चर है बेटा फिर हम लोग इसको यहीं पे एंड करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग रिमेनिंग पार्ट ऑफ रेंज पढ़ लेंगे और कुछ क्वेश्चन ही करवाऊंगा, कंसेप्ट तो हो गई है, और उसके बाद टाइप्स ऑफ functions वगैरह इस पे हम लोग जाने वाले हैं। सो चलो मिलते हैं फिर, आज की लेक्चर हम लोग यहीं पे रोकेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए be safe and be happy, thank you, bye bye.